हमने बच्पन में पढ़ा था कि कोशिका जो हमारे सरीर की सबसे छोटी इकाई है बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर एक उतक बनता है और बहुत सारे उतक मिलकर एक औरगन बनाते हैं और बहुत सारे औरगन मिलकर एक सिस्टम बनते हैं तो जो कोशिका होती है उसको हम खाना देते हैं जब भी हम कुछ खाते हैं तो उन कोशिका तक खाना पहुंचता है और वो कोशिका अपना पेड भरती है और हमारे सरीर को चलाती है Dead Food मतलब की मरा हुआ खाना क्या क्या होता है मरा हुआ खाना पैकेट वाले फूड, चिप्स, लेज, कुरकुरे, मिक्शर, ब्रेड, बिस्किट्स हो गए ये सब मरा हुआ खाना है, यानि कि डैड फूड है और जब हम डैड फूड को खाते हैं, तो ये हमारी कोशिकाओं को जिन्दा रखती नहीं है कोशिकाओं को भी फ्रेश खाना चाहिए, मरा हुआ खाना नहीं चाहिए मरा हुआ खा के हमारी कोशिका मरने लगती है और यही कारण है जब कोशिका मरने लगती है, तो कैंसर सेल जो है वो बढ़ने लगते है मतलब कैंसर वाली कोशिकाओं बढ़ने लगती है अब आप सोजिए ये डेड़ फुट खाने से आपका शरीर कैंसर की बीमारी तक पहुंच सकता है तो आप खुद समझदार है आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए